नमस्कार साथियों, कैसे हैं आप लोग? आशा आप लोग अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव का मैं opinion poll आपको बता रहा था। पार्ट वन मैंने इसका बता दिया है, आज part -2 है। पार्ट -2 में सभी ज़िलों का हम बता देंगे, यानी फाइनल आज opinion poll मैं आपको बता दूंगा। इसके बाद नेक्स्ट मंथ में फिर से एक नया opinion poll मैं लेकर आऊँगा। पिछले वीडियो में हमने सात ज़िलों की बात की थी, इसके अलावा बचे हुए सभी ज़िलों की बात हम आज करेंगे। समय के साथ लगातार पश्चिम बंगाल में माहौल चेंज हो रहा है, लगातार राजनीतिक सरगर्मियां तेज हैं। पश्चिम बंगाल की राजनीति में प्रमुख रूप से जो लड़ाई है वो टीएमसी और भारतीय जनता पार्टी के बीच है। सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे राजधानी कोलकाता से। कोलकाता में टोटल विधानसभा की सीटें ग्यारह हैं और बात करें भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की, तो बीजेपी के खाते में चार सीटें जा सकती हैं। वहीं हम टीएमसी की बात करें तो टीएमसी का गढ़ रहा है कोलकाता और टीएमसी को यहाँ पे ग्यारह में से सात सीटें मिल सकती हैं। और कांग्रेस और वामपंथी गठबंधन की बात करें तो इनके खाते में एक भी सीट यहाँ पर जाती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है। नेक्स्ट जिले की बात करें तो अगला जिला है हावड़ा। हावड़ा में विधानसभा की टोटल सोलह सीटें हैं और इन सोलह सीटों में बात करें हम सबसे पहले टीएमसी की यानी तृणमूल कांग्रेस की, तो टीएमसी के खाते में दस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। दस सीटों पर टीएमसी मजबूत है। वहीं भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में छः सीटें जा सकती हैं। बीजेपी छः सीटों पर मजबूत है। वामपंथी और कांग्रेस गठबंधन की बात करें तो वाम दल और कांग्रेस यहाँ पर खाता नहीं खोल पा रहे हैं, यानी इनका खाता खुलता हुआ भी दिखाई नहीं पड़ रहा है। यहाँ हावड़ा में मजबूत अभी टीएमसी दिखाई दे रही है। नेक्स्ट जिले की बात करें तो अगला ज़िला है हुगली। हुगली में हम बात करें तो हुगली में भी सीधी लड़ाई बीजेपी और टीएमसी के बीच है, यानी भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल कांग्रेस के बीच है। हुगली में हम बात करें टीएमसी की तो टीएमसी के खाते में आठ सीटें, बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में दस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। यानी बीजेपी हुगली में मजबूत स्थिति में है, सीधी लड़ाई बीजेपी और टीएमसी में है। कांग्रेस और वाम गठबंधन की बात करें तो इनके खाते में यहाँ पर भी कोई सीट नहीं जा रही, यानी हुगली में भी इनका खाता नहीं खुल रहा है। अगले जिले की बात करें तो अगला जिला है दक्षिण पर चौबीस परगना। दक्षिण चौबीस परगना जो है कि काफ़ी बड़ा ज़िला है और उसमें विधानसभा की टोटल इकतीस सीटें, यानी काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर सीटें हैं। और इसमें यहाँ पर भी टीएमसी और बीजेपी के बीच कड़ी टक्कर है, लेकिन दक्षिण चौबीस परगना में टीएमसी मजबूत स्थिति में है। टीएमसी की बात करें तो तृणमूल कांग्रेस के खाते में इकतीस में से उन्नीस सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। वहीं अगर हम बात करें भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की, तो बीजेपी ग्यारह सीटों पर मजबूत है, यानी ग्यारह सीटें बीजेपी के खाते में जा सकती हैं। वहीं हम बात करें कांग्रेस और वाम गठबंधन की, तो इनके खाते में भी एक सीटें जा सकती हैं। दक्षिण चौबीस परगना में एक सीट कांग्रेस वाम गठबंधन के भी खाते में जा सकती है।
नेक्स्ट अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है उत्तर चौबीस परगना। यहाँ भी विधानसभा की टोटल थर्टी थ्री यानी तैंतीस सीटें हैं। ये यहाँ भी काफ़ी ज़्यादा सीटें हैं और इसमें हम बात करें टीएमसी की तो टीएमसी के खाते में सत्रह सीटें जा सकती हैं और बीजेपी के खाते में सोलह सीटें जा सकती हैं। यहाँ पर बराबर की टक्कर है बीजेपी और टीएमसी के बीच। बहुत सारे ऐसी सीटें हैं जहाँ पर काफ़ी नेक टू नेक फाइट है। तो सत्रह सीटें टीएमसी और बीजेपी सोलह सीटों पर यहाँ पे मजबूत है उत्तर चौबीस परगना में। कांग्रेस और वाम गठबंधन की बात करें तो कांग्रेस और वाम गठबंधन के यहाँ पर खाता भी नहीं खुल पा रहा। यहाँ पे एक भी सीटें इनको मिलती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है। नेक्स्ट अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है नदिया। नादिया ज़िले की अगर हम बात करें तो नादिया में विधानसभा की टोटल सत्रह सीटें हैं। यहाँ पर बीजेपी और टीएमसी के बीच में टक्कर रहेगी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी नदिया जिला में काफ़ी मजबूत स्थिति में है। बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में बारह सीटें जा सकती हैं और तृणमूल कांग्रेस यानी टीएमसी की बात करें तो टीएमसी के खाते में पाँच सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है। पाँच सीटों पर टीएमसी मजबूत है। कांग्रेस और वाम गठबंधन की बात करें तो कांग्रेस और सीपीएम गठबंधन के खाते में एक भी सीट नहीं जा रही है, या, यानी यहाँ पर भी इनका खाता नहीं खुल पा रहा। नेक्स्ट जिले की बात करें तो अगला जिला है पूर्व मेदिनीपुर। अगर हम पूर्वा मेदिनीपुर की बात करें तो यहाँ पर विधानसभा की टोटल सोलह सीटें हैं और इन सोलह सीटों में हम टीएमसी की बात करें, बीजेपी की बात करें और कांग्रेस वाम गठबंधन की बात करें तो यहाँ पे प्रमुख लड़ाई जो है कि टीएमसी और बीजेपी के बीच है और दोनों के बीच नेक टू नेक फाइट हो चुकी है। शुभेंदु अधिकारी भी इसी इलाके से आते हैं और ये अब बीजेपी में शामिल हो चुके हैं। अगर हम बात करें टीएमसी की तो टीएमसी के खाते में इस समय आठ सीटें जा सकती हैं। आठ सीटों पर टीएमसी मजबूत है। वहीं अगर हम भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी भी आठ सीटों पर मजबूत है। बीजेपी के खाते में भी आठ सीटें जा सकती हैं। वहीं हम कांग्रेस और वामपंथी पार्टियों के गठबंधन की बात करें तो कांग्रेस और सीपीएम गठबंधन के खाते में एक भी सीट नहीं जा रही है, यानी इनका इस ज़िले में भी खाता नहीं खुल रहा है। नेक्स्ट अगली पार्टी की बात करें तो अगली पार्टी है पश्चिमी मेदिनीपुर। और पश्चिमी मेदिनीपुर की बात करें तो यहाँ पर विधानसभा की टोटल पंद्रह सीटें हैं और यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी मजबूत स्थिति में है। टीएमसी की बात करें, तृणमूल कांग्रेस पार्टी की बात करें तो टीएमसी के खाते में यहाँ पर छः सीटें जा सकती हैं। छः सीटों पर टीएमसी मजबूत है। वहीं हम भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में यहाँ पर नौ सीटें जाती हुई दिखाई दे रही है, यानी नौ सीटों पर भारतीय जनता पार्टी मजबूत है। कांग्रेस और वाम गठबंधन का यहाँ भी खाता नहीं खुल रहा है, यानी कांग्रेस और वाम गठबंधन के खाते में एक भी सीट नहीं जा रही है। नेक्स्ट अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है झारग्राम। झारग्राम में टोटल विधानसभा की चार सीटें हैं और इन चार सीटों में बीजेपी की बात करें तो बीजेपी दो सीटों पर मजबूत है, टीएमसी भी दो सीटों पर मजबूत है। यानी झारग्राम में दो सीटें बीजेपी के खाते में, दो सीटें टीएमसी के खाते में और कांग्रेस और लेफ्ट पार्टीज के खाते में एक भी सीट नहीं जा रही है।
पुरुलिया की बात करें, पुरुलिया के अंदर टोटल 9 सीटें हैं और 9 सीटों में अगर हम टीएमसी की बात करें तो टीएमसी के खाते में एक सीट जा सकती है। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी पुरुलिया में एकदम से मजबूत है और इसके खाते में 7 सीटें जा सकती हैं। कांग्रेस और वाम गठबंधन को भी एक सीट पुरुलिया में मिल सकती है। नेक्स्ट हम अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है बांकुड़ा। और बांकुड़ा ज़िले की बात करें तो इसमें विधानसभा की टोटल 12 सीटें हैं। इन 12 सीटों में अगर बीजेपी की बात करें तो बीजेपी बांकुड़ा में मजबूत है और टीएमसी की बात करें तो टीएमसी भी कमज़ोर है और कांग्रेस वाम गठबंधन भी यहाँ पे कमज़ोर स्थिति में दिखाई पड़ रहे हैं। टीएमसी के खाते में 2 सीटें जा सकती हैं, बीजेपी के खाते में 10 सीटें जा सकती हैं और कांग्रेस और वाम गठबंधन के खाते में एक भी सीट बांकुड़ा में जाती हुई दिखाई नहीं पड़ रही है। अगला जिला है पूर्व बर्धमान। और पूर्व बर्धमान की बात करें तो यहाँ पर विधानसभा की टोटल 16 सीटें हैं। टीएमसी का गढ़ है, या टीएमसी यहाँ पे काफ़ी मजबूत स्थिति में अभी भी है। और टीएमसी की बात करें पूर्व बर्धमान में तो टीएमसी के खाते में 12 सीटें जा सकती हैं। 12 सीटों पर टीएमसी मजबूत है। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में 6 सीटें जा सकती हैं, 6 सीटें बीजेपी जीत सकती है। कांग्रेस और वाम गठबंधन का यहाँ पे खाता नहीं खुल रहा है। नेक्स्ट अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है पश्चिमी बर्धमान। और पश्चिमी बर्धमान की बात करें तो पश्चिम बर्धमान में टोटल विधानसभा की 9 सीटें हैं और यहाँ पर टीएमसी के खाते में 4 सीटें जा सकती हैं। बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में 5 सीटें जाती हुई दिखाई दे रही हैं। वहीं कांग्रेस और वाम गठबंधन का खाता यहाँ पर भी नहीं खुल रहा है। नेक्स्ट अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला है बीरभूम। और बीरभूम की बात करें तो बीरभूम में टोटल विधानसभा की 11 सीटें हैं। टीएमसी का गढ़ रहा है बीरभूम, इसके अलावा कम्युनिस्ट पार्टी का भी एक गढ़ रहा है। तो अभी हम बात करें बीरभूम की तो बीरभूम में टीएमसी के खाते में 5 सीटें जा सकती हैं। बीजेपी की बात करें भारतीय जनता पार्टी की तो बीजेपी के खाते में भी 5 सीटें जा सकती हैं। वहीं कांग्रेस और लेफ्ट गठबंधन की बात करें तो इनके खाते में 1 सीट जा सकती है। यानी 5 सीटों पर टीएमसी और बीजेपी 5 सीटों पर और कांग्रेस और लेफ्ट गठबंधन 1 सीट पर मजबूत है। नेक्स्ट अब हम अगले ज़िले की बात करें तो अगला ज़िला एक छूट रहा था पीछे, हमने उसको नहीं बताया आपको, वो है अलीपुरद्वार। और अलीपुरद्वार की बात करें तो यहाँ पे टोटल विधानसभा की 5 सीटें हैं और इसमें टीएमसी की बात करें तो टीएमसी के खाते में 2 सीटें अलीपुरद्वार में जा सकती हैं। वहीं हम भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की बात करें तो बीजेपी के खाते में 3 सीट जा सकती है। यहाँ पर बीजेपी मजबूत है अलीपुरद्वार में। और कांग्रेस और वामपंथी पार्टी के गठबंधन की बात करें तो इनके खाते में एक भी सीट नहीं जा रही, यानी इनका यहाँ पे खाता नहीं खुल रहा। एक और जिला छूट रहा था कलिम्पोंग, जो मैं नहीं बता पाया था पिछली वीडियो में। तो कलिम्पोंग की बात करें तो देखिए कलिम्पोंग में टोटल विधानसभा की 1 सीट है और यहाँ पर गोरखा जनमुक्ति मोर्चा यानी जीजेएम का गठबंधन है टीएमसी से, यानी ये टीएमसी के खाते में जाएगी। मतलब यहाँ पे चुनाव जीजेएम ही लड़ेगा लेकिन टीएमसी इसके गठबंधन में रहेगा। तो एक तरीके से हम माने तो ये सीट जो है कि टीएमसी के खाते में जा रही है। एक सीट है, एक सीट यहाँ पर टीएमसी के खाते में चली जाएगी, बीजेपी और कांग्रेस पार्टी को यहाँ पर एक भी सीट नहीं मिलेगी।
तो चलिए part -1 के जो 7 ज़िले थे वो और आज जितने ज़िलों का हमने बताया, यानी टोटल फाइनल रिजल्ट आपको हम बताते हैं कि हम हमारे हिसाब से जो हमने लोगों से बातचीत की है, जो उनकी प्रतिक्रियाएं ली हैं, उस हिसाब से कितनी सीटें पश्चिम बंगाल में कौन सी पार्टी को मिल सकती हैं। फाइनल प्रोजेक्शन, फाइनल फिगर आपके सामने अब हम रखेंगे। तो हम बीजेपी, टीएमसी और कांग्रेस वाम गठबंधन की एक एक करके हम बताएंगे कि किन के खाते में कितनी सीटें जा रही हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कांग्रेस और वाम दल गठबंधन के, यानी कांग्रेस और सीपीएम सीपीआई गठबंधन की बात करें तो हमारे ओपिनियन पोल के अनुसार इनको पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव में आज के डेट में यदि चुनाव हो तो 32 यानी 32 सीटें मिल सकती है। 32 सीटों पर ये आज के डेट में मजबूत है। नेक्स्ट हम बात करें भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी की, तो आज के डेट में यदि पश्चिम बंगाल में चुनाव होता है तो भारतीय जनता पार्टी काफ़ी मजबूती के साथ उभर रही है। बीजेपी को 131 सीटें मिल सकती हैं। 131 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी मजबूत है। बीजेपी काफ़ी मजबूती के साथ पश्चिम बंगाल में उभर रही है। बीजेपी के लोग लगातार वहां पे कार्य कर रहे हैं, इसका असर जो है कि ज़मीन पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट अगली पार्टी की बात करें तो अगली पार्टी है टीएमसी यानी तृणमूल कांग्रेस, ममता बनर्जी की पार्टी। और हम ममता बनर्जी की बात करें तो वर्तमान में ममता बनर्जी भी काफ़ी मजबूत स्थिति में दिखाई दे रही हैं। 10 सालों के एंटी इनकम्बेंसी के बाद भी टीएमसी काफ़ी मजबूती से चुनाव लड़ती हुई दिखाई दे रही है। टीएमसी ज़मीन पर मजबूत दिखाई दे रही है। और टीएमसी की बात करें तो टीएमसी के खाते में 131, जी हाँ, बीजेपी के बराबर ही टीएमसी को सीटें मिलती हुई अभी आज के डेट में दिखाई दे रही है। यदि आज पश्चिम बंगाल में चुनाव हो तो 131 सीटें टीएमसी को भी मिल सकती हैं। यानी कुल मिलाकर देखा जाए तो आज के डेट में बीजेपी और टीएमसी के बीच नेक टू नेक फाइट है, दोनों के बीच बराबरी का मुकाबला पश्चिम बंगाल में चल रहा है। वहीं अगर हम सत्ता की मास्टर चाबी की बात करें तो सत्ता की मास्टर चाबी जब किसी भी पार्टी को पूर्ण बहुमत नहीं मिल रहा है, ऐसी स्थिति में कांग्रेस और लेफ्ट गठबंधन के खाते में जा सकती है। तो ये था हमारा पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव का final opinion poll. Next video हमारा आसाम विधानसभा चुनाव और पुदुचेरी विधानसभा चुनाव को लेकर आएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और शेयर करिए। Thank you. फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।